Hello everyone, PK Rohilla study point में आपका फिर से स्वागत है। reet 2021 की एग्जाम तिथि अभी तय नहीं हुई है, लेकिन रीट लेवल टू सामाजिक विज्ञान विषय से जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके unit wise topic wise MCQ मैं आपको यहाँ करवा रहा हूँ। तो यूनिट फर्स्ट मैंने पहले करवा दी है और यूनिट सेकंड का ये आज भाग दो है, पहला भाग है वो मैंने पिछले वीडियो में करा दिया है, वहाँ जाके आप चेक कर सकते हो मेरे प्लेलिस्ट में जाके। सिलेबस के अकॉर्डिंग यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज यहाँ आपको तैयारी करवाई जा रही है और महत्वपूर्ण जो प्रश्न है उनका ही यहाँ समावेश किया गया है, इसलिए आप जल्दी से वीडियो को देखिए और मेरे पहले की वीडियो वो भी जाके आप वहाँ प्लेलिस्ट से जाके चेक कर सकते हैं। यूनिट सेकंड के भाग वन में मैंने सौ प्रश्न करवा दी थी, आज भाग टू में यहाँ एक सौ एक से हम यहाँ स्टार्ट करते हैं। तो बिना समय गए स्टार्ट करते हैं गाइज। तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और यहाँ वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें ताकि सभी लोग इनको आसानी से पढ़ सकें। नेक्स्ट है, अशोक के अभिलेखों की रचना में कितनी लिपियों का प्रयोग किया गया है? अशोक के जो अभिलेख है उनकी रचना में कितनी लिपियों का प्रयोग किया गया है? एक, दो, तीन या चार। तो लिपि है वो कितने लिपियों का प्रयोग किया गया है अशोक के अभिलेखों में? चार लिपियों का प्रयोग किया गया है। आप सभी जानते हो ब्राह्मी लिपि है, खरोष्टी है, ईरानी है और अरामाइक लिपि है। ये चार लिपि है, इन चारों लिपियों का प्रयोग इसमें किया गया है। तो अशोक के अभिलेखों में चार लिपियों का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक द्वारा की गई थी? चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या कुमारगुप्त? तो नालंदा विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना कुमारगुप्त के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? कुमारगुप्त के द्वारा। कुमारगुप्त के ही शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी और इस विश्वविद्यालय को ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान बौद्ध कहा गया है। ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान बौद्ध भी कहा गया है। नेक्स्ट है, गांधार शैली की बुद्ध मूर्तियों की मुखाकृति किस ग्रीक देवता पर आधारित थी? गांधार शैली की जो बुद्ध मुख की मूर्ति थी उसकी जो मुखाकृति थी, मुख्य आकृति, वो कौन से ग्रीक देवता पर आधारित थी? हेलियोस, अपोलो, हेराक्लिस या जीएस? तो राइट आंसर हो जाएगा अपोलो। बुद्ध की जो मूर्ति थी वो अपोलो जो ग्रीक देवता है उसकी मुखाकृति पर आधारित थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विषय पर कौटिल्य के अर्थशास्त्र में न्यूनतम जानकारी मिलती है? यानी कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है, अर्थशास्त्र जो उन्होंने ग्रंथ लिखा है कौटिल्य ने, चाणक्य विष्णुगुप्त भी नाम है इनका, तो इनके अर्थशास्त्र में किसकी न्यूनतम जानकारी है, सबसे कम जानकारी किसकी मिलती है? गुप्तचर व्यवस्था की, व्यापार मार्ग, कृषि व्यवस्था या राजस्व प्रबंधन। तो इसमें सबसे कम जानकारी है वो कृषि व्यवस्था पर सबसे कम जानकारी है। इनमें से चारों में से कृषि व्यवस्था पर कम जानकारी है। गुप्तचर व्यवस्था पर बहुत जानकारी है, व्यापार मार्गों पर है, राजस्व प्रबंधन है, इसका भी उल्लेख बहुत है इसमें। कृषि व्यवस्था पर इसमें कम जानकारी मिलती है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग सुमेलित है? नागानंदा, समुद्रगुप्त, मुद्रा राक्षस, विशाखदत्त, मृच्छकटिकम, दंडी, रत्नावली, राजशेखर। इनमें से जो सही है वो हमें बताना है। तो यहाँ आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर ब मुद्रा राक्षस विशाखदत्त ने लिखी थी, तो यहाँ ये राइट आंसर है, बाकी ये सब रॉन्ग आंसर है। नेक्स्ट, कुमारगुप्त के सुव्यवस्थित शासन का वर्णन किस अभिलेख में मिलता है? यानी कुमारगुप्त का जो शासन है वो सुव्यवस्थित था, इसका वर्णन कौन से अभिलेख में मिलता है? विल्सड अभिलेख, मंदसौर अभिलेख, उदयगिरी गुहालेख या भीतरी स्तंभ लेख। तो कुमारगुप्त जो कुमारगुप्त के सुव्यवस्थित शासन का वर्णन है वो मंदसौर अभिलेख में मिलता है। कौन से अभिलेख में? मंदसौर अभिलेख में हमें प्राप्त होता है। मंदसौर अभिलेख में कुमारगुप्त के सुव्यवस्थित शासन का वर्णन मिलता है। यह अभिलेख एक प्रशस्ति के रूप में है और इसकी जो रचना है मंदसौर अभिलेख की वो वत्स भट्ट ने की थी। किसने की थी? वत्स भट्ट ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम स्तूप कौन सा है? इनमें से प्राचीनतम स्तूप कौन सा है? सांची स्तूप, पिपरवा स्तूप, भरहुत स्तूप या अमरावती स्तूप। तो सबसे प्राचीनतम स्तूप है वो है पिपरवा स्तूप। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, पिपरवा स्तूप है वो सबसे प्राचीन है। नेक्स्ट है, कला में विष्णु के किस अवतार को समुद्र से पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित किया गया है? यानी विष्णु के कौन से अवतार को समुद्र से पृथ्वी का उद्धार करते हुए दिखाया गया है? कूर्म अवतार, मत्स्य अवतार, वराह अवतार या नरसिंह अवतार। तो विष्णु का जो अवतार था जिसमें उन्होंने समुद्र से पृथ्वी का उद्धार करते हुए दर्शाया वो है वराह अवतार। कौन सा अवतार है? वराह अवतार है। नेक्स्ट है, नागार्जुन स्तूप का निर्माण हुआ। नागार्जुन स्तूप का निर्माण कब हुआ था? बौद्ध युग में, मौर्य युग में, गुप्त युग में या गुप्तोत्तर युग में? तो नागार्जुन स्तूप का निर्माण है वो मौर्य युग में हुआ था। कब हुआ था? मौर्य युग में। नेक्स्ट है, किस गुप्त शासक, गुप्त काल के शासक द्वारा चीनी सम्राट के दरबार में राजदूत भेजा जाता है? यानी कौन से गुप्त काल के शासक द्वारा चीनी सम्राट के दरबार में राजदूत भेजा गया? समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या कुमारगुप्त? तो चीन में, चीन सम्राट के दरबार में राजदूत किसने भेजा था? स्कंदगुप्त ने भेजा था। चार सौ छियासठ ईस्वी में स्कंदगुप्त ने चीनी सम्राट सांग के दरबार में राजदूत भेजे थे। इससे सुदूर चीन के साथ मैत्री संबंधों का पता भी चलता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यदि आप इनको एक बार देख लोगे वीडियो को तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। ये आपकी तैयारी में चार चांद लगा देंगे ये प्रश्न। नेक्स्ट है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस प्रकार का है? देवगढ़ का जो दशावतार मंदिर है वो किस प्रकार का है? त्रिकुट प्रकार का, द्रिकुट प्रकार का, एकापतन या पंचायतन प्रकार का? तो देवगढ़ का जो दशावतार मंदिर है वो पंचायतन प्रकार का है। कौन सी शैली का है? पंचायतन। याद रखना, देवगढ़ का दशावतार मंदिर है वो पंचायतन प्रकार का है। नेक्स्ट है, किसने अर्थशास्त्र की पांडुलिपि को खोजा एवं अध्ययन किया? अर्थशास्त्र की पांडुलिपि को किसने खोजा और उसका अध्ययन किया? K N Shastri, V K Thapar, doctor Shyam Shastri या जेम्स फर्ग्यूसन? तो अर्थशास्त्र की पांडुलिपि को किसने खोजा और अध्ययन किया? तो राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर श्याम शास्त्री। डॉक्टर श्याम शास्त्री जो है इन्होंने अर्थशास्त्र की पांडुलिपि को खोजा था और उसका अध्ययन किया था। नेक्स्ट है, आरंभिक भारतीय मंदिरों के निम्नलिखित उदाहरणों में से कौन सा एक ईंटों द्वारा निर्मित है? ईंटों द्वारा निर्मित कौन सा इनमें से? एरण है, ग्यारसपुर है, भीतरगांव है या नाचना कुठार है? तो ईंटों द्वारा निर्मित है वो भीतरगांव है, जो भीतरगांव हो ईंटों द्वारा निर्मित है। नेक्स्ट बताओ, आप बताइए निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थायी भूमिकर था? बताइए जल्दी से इनमें से कौन सा एक स्थायी भूमिकर था? स्थायी भूमिकर कौन सा था इनमें से? भोग, भाग, भूतावाद प्रत्यय या उद्रंग? बताइए जल्दी से, कमेंट करें कौन सा एक स्थायी भूमिकर था। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उद्रंग। उद्रंग जो था एक स्थायी भूमिकर है। उद्रंग एक प्रकार क्या है? स्थायी भूमिकर है, एक स्थायी रूप से लिया जाने वाला भूमिका कर है उद्रंग। जो भाग है वो राज्यों को प्रतिदिन दी जाने वाली फल फूल सब्जी आदि भेंट थी भाग तो, और उद्रंग है ये किसानों पर लगा एक प्रकार का भूमिकर है स्थायी। और भूतावाद प्रत्यय है ये विदेशी वस्तु के आयात पर लगाया जाने वाला कर होता है, और ऊपरी कर है वो एक प्रकार का भूमिकर ही है। नेक्स्ट है, अशोक के अभिलेखों में किस एकमात्र अभिलेख में लेखक का परिचय मिलता है? यानी अशोक के अभिलेखों में से किस एकमात्र अभिलेख में लेखक का परिचय मिलता है? हरिसेन, रविकीर्ति, चापड़ या कुपाणचाम? बताइए जल्दी से आप इसमें कौन सा राइट आंसर होगा। अशोक के अभिलेखों में एकमात्र अभिलेख में लेखक का परिचय मिलता है वो है चापड़। सही ऑप्शन हो जाएगा चापड़ जो है यहाँ से इस अभिलेख से लेखक का परिचय में प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक गुप्त काल से संबंधित नहीं है? इनमें से कौन सा गुप्त काल से संबंधित नहीं है? बाघ गुफाई, श्रीलंका के सिगिरिया शैलीकृत मंदिर, महाबलीपुरम गुफा मंदिर या सीतनवसल मंदिर। तो इनमें से कौन सा गुप्त काल से संबंधित नहीं है? जल्दी से बताइए कौन सा गुप्त काल से संबंधित नहीं है। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा महाबलीपुरम का गुफा मंदिर है, ये गुप्त काल से संबंधित नहीं है। ऑप्शन सही हो जाएगा महाबलीपुरम गुफा मंदिर है वो गुप्त काल से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट करते हैं बिना समय गवाए, निम्नलिखित में से कौन सा एक विकल्प अशोक के स्तंभ में सामान्य रूप से पाए जाने वाला लक्षण है? कौन सा एक विकल्प है वो अशोक के स्तंभ में सामान्य रूप से पाया जाता है? इनमें से बताइए कौन सा अशोक के स्तंभ में सामान्य रूप से पाया जाता है? पॉलिश, कांतिमय पॉलिश तथा एकाश्म, वर्गाकार आधार और अष्टकोणीय आकार, कांतिमय पालिश और वर्गाकार आधार। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा कांतिमय पालिश और एकाश्म। अशोक के जो अभिलेख है वो कांतिमय पालिश के हुए हैं और एकाश्म है, एकाश्म का मतलब एक ही पत्थर पर निर्मित है, एकाश्म है। ये अशोक के अभिलेखों की सामान्य रूप से विशेषता है।
अशोक के स्तंभ की कांति में पालिश है और एकाश्म है। एकाश्म मतलब एक ही पत्थर पर निर्मित है। नेक्स्ट है, गुप्त काल में करों की अदायगी किस रूप में की जाती थी? गुप्त काल में करों की अदायगी किस रूप में की जाती थी? अन्न के रूप में या सिक्कों के रूप में, या अन्न और नगद दोनों रूप में, या वस्तु के रूप में? गुप्त काल में जो कर की अदायगी होती थी वो दोनों रूप में होती थी, अन्न के रूप में भी होती थी और नगद के रूप में भी होती थी। नगद को हिरण्य कहते थे और अन्न को मय, मय के रूप में। तो हिरण्य और मय यानी नगद और अन्न दोनों रूपों में की जाती थी। नेक्स्ट है, सती प्रथा का सर्वप्रथम कालांकित स्मारक किस स्थान पर मिला है? सती प्रथा का सर्वप्रथम कालांकित यानी जिसमें काल अंकित है, दिनांक अंकित है, ऐसा स्मारक किस स्थान पर मिला है सती प्रथा का? मासमी, सुपेक, कांची या एरन? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा एरन। एरन से इस प्रकार का सती प्रथा का सर्वप्रथम स्मारक प्राप्त हुआ है। <coughs> नेक्स्ट है दोस्तों, सुदामा गुफा समर्पित थी। सुदामा गुफा किसके लिए समर्पित थी? जैन साधुओं के लिए, बौद्ध भिक्षुओं के लिए, आजीविक संतों को या पाशुपत संतों को? तो सुदामा गुफा है वो आजीविक संतों को समर्पित थी। किनके लिए थी? आजीवक संतों को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी निधि गुप्त सिक्कों की सबसे बड़ी निधि थी? कौन सी निधि गुप्त सिक्कों की सबसे बड़ी निधि थी? बस्ती निधि, बयाना निधि, हाजीपुर निधि या कोटवा निधि? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बयाना निधि। सिक्कों की, गुप्त सिक्कों की सबसे बड़ी निधि थी बयाना निधि। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? मुद्रा राक्षस, विशाखदत्त बिल्कुल सही है। मृच्छकटिकम, शूद्रक ये भी सही है। किरातार्जुनियम, भारवी ये भी सही है। कादम्बरी हर्षवर्धन ये ऑप्शन ब है, ये यहाँ सुमेलित नहीं है, ये गलत है, तो ये इसमें ऑप्शन हो जाएगा। कादम्बरी है ये बाणभट्ट की रचना है। कादम्बरी किसकी रचना है? हर्षवर्धन की नहीं है, बल्कि किसकी है? बाणभट्ट की है। कादम्बरी और हर्षचरित है ये दोनों बाणभट्ट की रचनाएं हैं। और जो हर्षवर्धन की रचना है वो नागानंद है, प्रियदर्शी का है, रत्नावली है, वो हर्षवर्धन की है। इसलिए यहाँ ये कथन गलत है और बाकी सारे सही हैं। तो यहाँ ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, यूनानी और अरामाइक भाषा में खुदा अशोक का एक द्विभाषी उत्कीर्ण लेख कहाँ मिलता है? यूनानी और अरामाइक दोनों भाषा में खुदा अशोक का एक द्विभाषी जो लेख है वो कहाँ मिलता है? मानसेरा में, पुष्कलावती में, शहबाजगढ़ में या कंधार में? जल्दी से बताइए, कमेंट करके बताइए। एक सौ चौंतीसवें प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? कि अशोक का जो एक द्विभाषी उत्कीर्ण मिला है, द्विभाषी यूनानी और अरामाइक भाषा में लिखा हुआ, वहाँ कौन से मिला है, कहाँ पर मिला है? तो राइट आंसर हो जाएगा कंधार में। कहाँ पे मिला है? कंधार में मिला है। नेक्स्ट है, गुप्त अभिलेखों में सोने के सिक्कों के लिए प्रयुक्त दिनार शब्द निम्न में से किससे निकला है? गुप्त अभिलेखों में जो सोने के सिक्के हैं जिनको दिनार कहते हैं, दिनार, वो कौन से शब्द से निकला है दिनार शब्द? संस्कृत, ग्रीक, चीनी या लैटिन? जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रीक।
ग्रीक से निकला है। नेक्स्ट है, भारत के विभिन्न व्यापारिक मार्गों के तुलनात्मक गुणों का बुद्धिमत्तापूर्वक गुण विवेचन किया गया है। भारत के विभिन्न व्यापारिक मार्ग है उनके तुलनात्मक गुणों का बुद्धिमत्तापूर्ण विवेचन किसमें किया गया है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, मेगस्थनीज के इंडिका में, प्लिनी की नेचुरल हिस्ट्री में या येलमी के भूगोल में। तो व्यापारिक मार्गों का जो तुलनात्मक गुण का वर्गीकरण है वो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में बहुत अच्छे प्रकार से किया गया है। किसमें किया गया है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त के मूल्यांकन के लिए किस प्रकार का सिक्का जारी किया गया था? समुद्रगुप्त के मूल्यांकन के लिए सिक्कों की बयाना विधि, रजत सिक्के, अश्वमेध प्रकार का सिक्का या धनुर्धारी प्रकार का सिक्का। तो समुद्रगुप्त के लिए अश्वमेध प्रकार का सिक्का यहाँ चला था। किस प्रकार का सिक्का? अश्वमेध प्रकार का। समुद्रगुप्त ने अपनी विजय के उपरांत अश्वमेध यज्ञ किया था और इसका परिचय उसके सिक्कों में चलता है और उसके जो उत्तराधिकारी है उसका भी लिखों से भी है ज्ञान प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक भूमि माप था? धारक, कर्व, निवर्तन, विशोपक। जल्दी से बताइए एक सौ अड़तीस में क्या आएगा, कमेंट करके जल्दी बताइए कौन सा एक भूमि माप था। निम्नलिखित में से कौन एक भूमि का माप था? धारक, कर्व, निर्वर्तन या विशोपक। भूमि का माप कौन सा इनमें से? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा विशोपक। जो विशोपक है ये एक भूमि का माप है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मूर्तिकला मौर्य काल की नहीं है? कौन सी एक मूर्तिकला मौर्य काल की नहीं है? सारनाथ सिंह शीर्ष, धौली हरती, मथुरा से प्राप्त खड़ी बुद्ध मूर्ति या रामपुरवा वृषभ। तो इनमें से कौन सी मौर्य काल की नहीं है? तो ऑप्शन सही यहाँ राइट आंसर हो जाएगा मथुरा से प्राप्त खड़ी बुद्ध मूर्ति है, ये मौर्य काल की नहीं है। बाकी सारनाथ है, धौली हरती है, रामपुर और सब है, ये सभी मौर्य काल के हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अभिलेख में भारतवर्ष का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है? कौन से अभिलेख में भारतवर्ष का सबसे पहले उल्लेख मिलता है? अशोक का बारह शिलालेख, समुद्रगुप्त का इलाहाबाद अभिलेख, खारवेल का हाथी गुफा या स्कंदगुप्त का भीतरी अभिलेख। तो भारतवर्ष का सर्वप्रथम उल्लेख किसे मिलता है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा स्कंदगुप्त का भीतरी अभिलेख। स्कंदगुप्त का जो भीतरी अभिलेख है उसमें भारतवर्ष शब्द का प्रथम उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है, मंदसौर अभिलेख किन श्रेणियों की गतिविधियों पर प्रकाश डालता है? मंदसौर जो अभिलेख है वो कौन सी श्रेणियों की गतिविधियों पर प्रकाश डालता है? लोहकार, रेशम बुनकर, व्यापारी घोड़े या बलि प्रथा का। तो मंदसौर है उससे रेशम बुनकर की गतिविधियों पर प्रकाश डालता है। किस पर प्रकाश डालता है? रेशम बुनकर। रेशम बुनकर की श्रेणी ने एक भव्य सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था। नारद और बृहस्पति ने स्पष्ट रूप से इन श्रेणियों की प्रशासनिक व्यवस्था का भी वर्णन किया है।
नेक्स्ट है, अशोक के कौन से शिलालेख में पांच यवन राज्यों में धर्म प्रचारक को भेजने का वर्णन है? यानी अशोक के कौन से शिलालेख में पांच यवन राज्यों में धर्म प्रचारक को भेजने का वर्णन है? बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जो पांच यवन राज्यों में उन्होंने धर्म प्रचारक भेजे थे, इसका वर्णन कौन से शिलालेख में है? द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ या तेरहवें? तो इसका आंसर बताइए जल्दी से आप कमेंट करके एक सौ बयालीस का। तो मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो तेरहवें शिलालेख में। तेरहवें शिलालेख में पांच यवन राज्यों में धर्म प्रचारक को भेजने का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मंदिरों में से कौन ईंटों से निर्मित किया गया है? ईंटों से निर्मित किया गया कौन सा है? देवगढ़ का दशावतार, खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर, सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर या भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर? जल्दी बताइए। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। सिरपुर का जो लक्ष्मण मंदिर है ये ईंटों से निर्मित है। नेक्स्ट है, श्वेत लोहे का संदर्भ देकर कौन प्राचीन काल में भारत में विकसित लोह प्रौद्योगिकी का साक्ष्य प्रस्तुत करता है? श्वेत लोहे का संदर्भ देकर कौन प्राचीन भारत काल में लोह प्रौद्योगिकी का साक्ष्य प्रस्तुत कौन करता है? कर्टियस, कौटिल्य, डेरियस या टोलमी? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा कर्टियस। लोह प्रौद्योगिकी साक्ष्य कौन प्रस्तुत करता है? कर्टियस। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने किस विदेशी जाति को पराजित किया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने किस विदेशी जाति को पराजित किया था? हुणों को, पहलवों को, यवनों को या शकों को? तो राइट आंसर हो जाएगा शकों को। शकों को पराजित किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। शक नामक विदेशी जाति को पराजित किया था। चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी विजय के उपलक्ष्य में शक मुद्राओं के अनुरूप चांदी के विशेष सिक्के जारी किए थे। वो भारतीय स्मृतियां उसे सरकारी के रूप में स्मरण करती है, उन सिक्कों को सरकारी के रूप में। नेक्स्ट है, सामान्य परिस्थितियों में निम्नलिखित में से किस उत्तराधिकार में स्त्रीधन का प्रथम अधिकार था? स्त्रीधन का प्रथम अधिकार था किस उत्तराधिकार में? पति का, पुत्र, पुत्रिया या पुत्रवधू? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा पुत्रियां। नेक्स्ट है, अशोक के तृतीय शिलालेख में जिन पदाधिकारियों के नाम हमें मिलते हैं वे कौन से हैं? अशोक के तीसरे शिलालेख में कौन कौन से पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं? आप ऑप्शन देख सकते हो। पहला है युक्त, राजुक और प्रादेशिक, दूसरा धम्म महामात्र, स्त्राध्यक्ष, ब्रजभूमिक, तीसरा है नगर व्यवहारिक, अंत महामात्र प्रतिष्ठा, चौथा है समाहम, सन्निधाता, आठविक। आप कमेंट करके जल्दी से बताइए अशोक के तीसरे शिलालेख में किन पदाधिकारियों के नाम हमें मिलते हैं। जल्दी से बताइए, कमेंट करें।
मैं आपको यहाँ राइट आंसर बता देता हूँ, इसका ऑप्शन हो जाएगा युक्त, राजुक और प्रादेशिक। ऑप्शन ए यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने जल्दी से एक सौ अड़तालीसवां देखिए, निम्न में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ, आप इनको एक बार बहुत ही ध्यान से पढ़ो, इसका आंसर देने की कोशिश करो, इससे आपकी जांच भी हो जाएगी और आपका जो आपको नहीं आता है उसका आपको आंसर पता चलेगा, तो वो साथ साथ आपके रिपीट हो जाएंगे। तो निम्न में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? बुद्ध चरित अश्वघोष, बृहत संहिता आर्यभट्ट, मृच्छकटिकम शूद्रक, शिल्पाधिकारम इलंगो आदिगल। तो मृच्छकटिकम शूद्रक की है, शिल्पाधिकारम इलंगो आदिगल की बिल्कुल सही है, बुद्ध चरित अश्वघोष की भी सही है, ये ऑप्शन ब है, ये इसमें गलत हो जाएगा। बृहत संहिता आर्यभट्ट की नहीं है, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक को संगीत से विशेष प्रेम था? कौन से गुप्त शासक को संगीत से विशेष प्रेम था? समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम। ये तो आप बता दोगे, आसान है। किस गुप्त शासक को संगीत से विशेष प्रेम था? जल्दी से बताइए कमेंट करके, एक सौ उनचास का कमेंट करें जल्दी। किस गुप्त शासक को संगीत से विशेष प्रेम था? इसमें राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, समुद्रगुप्त। समुद्र जो गुप्त है इनको संगीत से विशेष प्रेम था। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को एक जो सिक्के जारी किए उसमें भी उनको वीणा बजाते हुए, हाथ में वीणा लिए हुए दिखाया गया है। इनको संगीत से विशेष प्रेम था। मैं आपको और बता देता हूँ, चंद्रगुप्त प्रथम के बाद उसका जो पुत्र समुद्रगुप्त है वो गद्दी पर बैठा। समुद्रगुप्त विजेता के साथ साथ कवि, संगीतज्ञ और विद्या का संरक्षक था। उसके सिक्कों पर उसे वीणा बजाते हुए चित्रित किया गया है और कविराज की उपाधि भी उन्हें प्रदान की गई है। कविराज की उपाधि भी दी गई है समुद्रगुप्त को, याद रखना। नेक्स्ट है, किसने मिस्र के टॉलमी फिलोडेल्फस ने राजदूत रूप में भारत भेजा था? मिस्र के टॉलमी फिलोडेल्फस को राजदूत रूप में भारत भेजा था। मेगस्थनीज, प्लिनी, पालिबियम या डायोनिसियस? इसमें किसने भेजा था? डायोनिसियस। राइट आंसर हो जाएगा डायोनिसियस। नेक्स्ट है, चीनी यात्री फाह्यान की यात्रा के समय गुप्त वंश का शासक कौन था? यानी जब चीनी यात्री फाह्यान आया था यात्रा पे यहाँ, तो उस समय गुप्त वंश का शासक कौन था? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त प्रथम या स्कंदगुप्त? बताइए, आप कमेंट करके बताइए एक सौ इक्यावन में। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था फाह्यान, चंद्रगुप्त द्वितीय। नेक्स्ट है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में वर्णित प्रणय कर का अर्थ क्या है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो प्रणय कर का उल्लेख है, तो प्रणय कर का अर्थ क्या है? नियोग पर लगाया गया कर, अंतर्जातीय विवाह पर लगाया गया कर, आपात कर, या विधवा प्रणय संबंधों पर लगाया गया कर। ध्यान से देना इसका आंसर, प्रणय कर, इसका अर्थ हो जाएगा आपात कर।
कौन सा कर है ये? आपात कर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से नालंदा का दूसरा नाम क्या था? नालंदा, नालंदा विश्वविद्यालय आप जानते हो, तो नालंदा है जो, नालंदा का नाम क्या था? दूसरा नाम नालंदा का, नालंदा विश्वविद्यालय उसका दूसरा नाम क्या था? पुरुषपुर, लुम्बिनीवन, मृगशिखवन या तक्षशिला। राइट आंसर बताइए, नालंदा का दूसरा नाम कौन कौन जानते हैं बताइए। नालंदा का दूसरा नाम क्या था? मैं बता देता हूँ, राइट आंसर हो जाएगा मृगशिखवन। नालंदा को और किस नाम से जाना जाता था? मृगशिखवन। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना है वो कुमारगुप्त ने की थी और इत्सिंग के अनुसार श्रीगुप्त ने मृगशिखवन में चीनी बौद्ध तीर्थयात्रियों के लिए एक मंदिर का निर्माण भी करवाया था। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा? एक सौ चौवन का प्रश्न है, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। एक प्रश्न तो आपको पता है, भारत का नेपोलियन किसको कहा गया? समुद्रगुप्त को। किसने कहा? R K Mukherjee, R C Dutt, R S Sharma या वी ए स्मिथ। इसमें राइट आंसर हो जाएगा V A Smith. V A Smith ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा है। नेक्स्ट है, मौर्य शासन व्यवस्था में रूपदर्शक नामक अधिकारी था। मौर्य शासन व्यवस्था में रूपदर्शक नामक अधिकारी क्या करता था? चांदी और अन्य धातु का परीक्षक, गणिकाओं का प्रभारी, रंगमंच का प्रबंधक या सिक्कों का परीक्षक। तो रूपदर्शक जो अधिकारी था वो कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्कों का परीक्षक। रूपदर्शक जो अधिकारी था वो क्या था? सिक्कों का परीक्षक। नेक्स्ट है, माध्यमिका सूत्र के प्रतिपादक थे। माध्यमिका सूत्र के प्रतिपादक कौन थे? असंग, वसुमित्र, अश्वघोष या नागार्जुन। तो माध्यमिका सूत्र के प्रतिपादक थे, जल्दी से बताइए कमेंट करके। जी हाँ, इसके राइट आंसर हो जाएगा नागार्जुन। माध्यमिका सूत्र के प्रतिपादक थे नागार्जुन। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वप्रथम अवतारवाद के अंतर्गत अवतारों की पूजा किस काल में प्रारंभ हुई? अवतारों की पूजा है वो किस काल में प्रारंभ हुई? वैदिक युग में, उत्तर वैदिक युग में, मौर्य युग में या गुप्त काल में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुप्त काल में। अवतारवाद के अंतर्गत अवतारों की जो पूजा है वो गुप्त काल में प्रारंभ हुई थी। गुप्त काल में ही जो वैष्णव धर्म है वो लोकप्रिय हो चुका था और इस काल में ब्राह्मण ग्रंथ के अनुसार विष्णु के कुल उनचालीस अवतार हुए हैं, किंतु इन अवतारों में से दस अवतार है वो आमतौर पर स्वीकार किए गए हैं। ये मुख्य जो दस अवतार है वो विष्णु के मत्स्य, कूर्म, वराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध एवं कल्कि, ये मुख्य रूप से दस अवतार विष्णु के माने गए हैं। नेक्स्ट है, मौर्य प्रशासन में सीता से तात्पर्य था। मौर्य प्रशासन में सीता से क्या तात्पर्य था? बंजर भूमि, राजकीय भूमि का राजस्व, चुंगी या शिल्पकारों पर लगाया गया कर। तो मौर्य काल में या मौर्य प्रशासन में सीता से जो तात्पर्य था वो था राजकीय भूमि का राजस्व है। राजकीय भूमि का जो राजस्व है वो सीता के नाम से जाना जाता था।
नेक्स्ट है, इनमें से कौन सही है, कौन सा इसमें से सही है? देखिए आप ऑप्शन, वराहमिहिर सूर्य का सिद्धांत, भास्कराचार्य, नीलमत पुराण, वृहत संहिता, चरक, आर्यभट्टीय, वराहमिहिर। इसका आंसर दीजिए आप जल्दी से। तो इसमें से ऑप्शन नंबर वन है वो सही है, वराहमिहिर सूर्य सिद्धांत, ये ए ऑप्शन है, ये राइट आंसर इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेगस्थनीज द्वारा वर्णित मौर्य समाज के सात वर्गों में सम्मिलित नहीं था। मेगस्थनीज ने जो मौर्य समाज के सात वर्ग बताए उनमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है? दास, शिल्पी, योद्धा या कृषक। तो उसमें शिल्पी, कृषक, योद्धा ये सम्मिलित थे, लेकिन दास वर्ग है वो उसमें सम्मिलित नहीं थे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक अभिलेख में लकुलिश पाशुपात संप्रदाय पर प्रकाश डालता है? चंद्रगुप्त द्वितीय का मथुरा अभिलेख, समुद्रगुप्त का एरण अभिलेख, स्कंदगुप्त का भीतरी स्तंभ अभिलेख, कुमारगुप्त का प्रथम मंदसौर अभिलेख। तो उसमें राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का मथुरा अभिलेख, ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में मथुरा अभिलेख में उदिताचार्य नामक एक पशुपात अनुयायी का उल्लेख मिलता है, जिसने दो लिंगों की स्थापना करवाई थी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस अभिलेख में वीरसेन का उल्लेख मिलता है? वीरसेन का उल्लेख किसमें मिलता है? इलाहाबाद स्तंभ लेख, मथुरा स्तंभ लेख, उदयगिरी गुहा लेख या भीतरी स्तंभ लेख। जल्दी से इसका आंसर बताइए, किस अभिलेख में वीरसेन का उल्लेख मिलता है? तो राइट आंसर हो जाएगा उदयगिरी गुहालेख। उदयगिरी गुहालेख है उसमें वीरसेन का उल्लेख मिलता है। एक सौ तिरसठ नंबर प्रश्न है, मौर्य काल में प्रचलित विनिमय माध्यम था। विनिमय का माध्यम क्या था मौर्य काल में? कहापण, पण, दिनार या चूर्णी। तो मौर्य काल में जो विनिमय का माध्यम था वो था चूर्णी। कौन सा था? चूर्णी था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा लकुलिश पाशुपत मत पर प्रकाश डालता है? समुद्रगुप्त का एरन लेख, चंद्रगुप्त द्वितीय का मथुरा लेख, कुमारगुप्त प्रथम का मंदसौर या स्कंदगुप्त का बेतरी। तो अभी बताया था हमने लकुलिश और पाशुपत मत पर कौन सा प्रकाश डालता है, वो है चंद्रगुप्त का द्वितीय का मथुरा लेख। ये जो है चंद्रगुप्त द्वितीय का मथुरा लेख है, ये लकुलिश और पाशुपत इस पर प्रकाश डालता है। नेक्स्ट है, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? इनमें से कौन सा सही सुमेलित है? चौदह प्रमुख शिलालेख धमके विभिन्न सिद्धांत, सात स्तंभ शिलालेख शिलालेख के परिशिष्ट, भाब्रू अभिलेख अशोक का नवीन प्रशासन, बराबर गुहा अभिलेख अशोक की सहिष्णुता। तो ये ऑप्शन गलत है, ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। चौदह प्रमुख सिद्धांत है, शिलालेख है, वो धम्म के विभिन्न सिद्धांत इसमें समाहित किए गए हैं, यानी चौदहवीं शिलालेख में धम्म के विभिन्न सिद्धांत है। नेक्स्ट है, निम्न में से गुप्त संवत के समान है, इनमें से गुप्त संवत के समान कौन सा है? कलयुग, सप्तयुग या वल्लभ युग या कलचुरी युग। तो लास्ट इसमें ऑप्शन हो जाएगा वल्लभ युग। वल्लभ युग है ये गुप्त के समान समान ही है गुप्त संवत के।
वल्लभ नामक राजा ने शक काल में 241 वर्ष के बाद वल्लभ संवत का प्रवर्तन किया। इस प्रकार इसकी स्थापना तिथि है वो अठहत्तर प्लस दो सौ इकतालीस बराबर तीन सौ उन्नीस ईस्वी निकली है। यही तिथि भी गुप्त संवत की भी है, इसलिए ये दोनों समान ही गुप्त संवत के समान ही वल्लभी। गुप्त वंश के पतन के बाद वल्लभी के राजाओं ने नाम बदल कर और वल्लभी संवत इसका रख दिया था। नेक्स्ट है, निम्न में से किस एक राजवंश के काल में संबंधित अभिलेख में सर्वप्रथम एक लाख श्लोकों का वर्णन मिलता है? एक लाख श्लोकों का उल्लेख किसमें मिलता है? जल्दी से बताइए, एक लाख श्लोकों का उल्लेख। बिल्कुल राइट आंसर इसमें डी हो जाएगा, द गुप्त। गुप्त काल में एक लाख श्लोकों का उल्लेख मिलता है। मेगस्थनीज कहता है कि भारत में दास प्रथा नहीं थी। यह उक्ति इसलिए कही होगी क्योंकि भारत में दास प्रथा उस समय पराकाष्ठा पर नहीं थी, जैसा कि उसने किसमें देखा था। ऑप्शन ये हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक नाटक एक निर्धन ब्राह्मण चारुदत्त का सदाचारी गणिका वसंत सेना के प्रति प्रेम का वर्णन करता है? मालती माधव, मृच्छकटिकम, प्रियदर्शिका या रत्नावली? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा मृच्छकटिकम। मृच्छकटिकम है ये, इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अशोक की अधिकांश लेख प्राकृत भाषा में है। क्योंकि अधिकांश लेख प्राकृत भाषा में क्यों है? क्योंकि क्योंकि इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिकांश लोगों द्वारा समझी जाती थी। तो ये प्राकृत भाषा है वो अधिकांश लोगों द्वारा समझी जाती थी, इसलिए अधिकांश अभिलेख है वो प्राकृत भाषा में है। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में किस मुगल शासक का लेख उत्कीर्ण है? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या औरंगजेब? इसका जवाब दीजिए सभी। समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में जहांगीर का लेख उत्कीर्ण है। किसका उल्लेख है? जहांगीर का। ऑप्शन ए यहाँ पे हो जाएगा। हरिसेन की जो प्रयाग प्रशस्ति है समुद्रगुप्त के इतिहास का सर्वप्रथम स्रोत है और यह कौशाम्बी में खुदवाया गया था। अकबर ने इसे कौशाम्बी से मांगकर इलाहाबाद के किले में सुरक्षित कराया। इसमें अकबर के दरबारी कवि बीरबल का भी उल्लेख है। जहांगीर ने बाद में इसमें अपना लेख उत्कीर्ण करवाया। तो समुद्रगुप्त की जो प्रयाग प्रशस्ति है उसमें जहांगीर का लेख उत्कीर्ण। नेक्स्ट है, परंपरा के अनुसार प्रसिद्ध कोशकार अमर सिंह किसका समकालीन था? अमर सिंह है वो किसका समकालीन था? अश्वघोष का, पाणिनि का, पतंजलि या कालिदास? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, कालिदास। कालिदास का समकालीन था अमर सिंह। नेक्स्ट, अशोक के अभिलेख किन लिपियों में लिखे गए हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है अशोक के अभिलेख। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा the Kharosthi, Brahmi, Greek, Aramaic. चारों लिपि में लिखी गई है अशोक की अभिलेख है। खरोष्टी में भी है, ब्राह्मी में भी है, ग्रीक में भी है और अरामाइक में भी है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से दो नाटक कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम से पहले रचे थे? ये बताना आपको कि अभिज्ञान शाकुंतलम से पहले कौन से दो नाटक कालिदास ने लिखे थे।
ये विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्रम, स्वप्नवासवदत्ता, कादम्बरी, इनमें से कूट का प्रयोग करके बताना आपको कौन से दो नाटक कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम से पहले रचे थे। उसमें राइट आंसर हो जाएगा विक्रमोर्वशीयम और मालविका मालविकाग्नि मित्रम, एक और दो। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें मौर्य को क्षत्रिय रूप में उल्लेख मिलता है? क्षत्रिय रूप में मुद्रा राक्षस, ग्रीक लेखक, अर्थशास्त्र या दिव्यावदान। तो मौर्य को क्षत्रिय रूप में जो उल्लेख है वो दिव्यावदान में मिलता है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, गुप्त काल के किस लेख में भूमि बिक्री संबंधी विवरण दिया जाता है? भीतरी स्तंभ लेख, जूनागढ़ लेख, बेगराम ताम्रपत्र या दामोदर ताम्रपत्र। तो इसमें राइट हो जाएगा दामोदर ताम्रपत्र। दामोदर जो ताम्रपत्र है इसमें भूमि बिक्री संबंधी विक्रय विवरण दिया गया है, जिसमें गुप्त काल में भूमि बिक्री संबंधी जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक स्थल पर विष्णु का वराह अवतार दर्शाया गया है? विष्णु का वराह अवतार कौन से स्थल पर दर्शाया गया है? उदयगिरी गुफा विदिशा में, एलोरा गुफा औरंगाबाद, हाथी गुफा भुवनेश्वर, एलिफेंटा गुफा मुंबई। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा एलिफेंटा गुफा मुंबई। यहाँ पे एलिफेंटा गुफा जो मुंबई है इसमें विष्णु का वराह अवतार दर्शाया गया है। नेक्स्ट है, बिंदुसार के शासनकाल में कहाँ पर विद्रोह हुआ था? उज्जैनी, पुष्कलावती, तक्षशिला या राजगृह। तो बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला में विद्रोह हुआ था। कहाँ हुआ था? तक्षशिला में। याद रखना, तक्षशिला में विद्रोह हुआ था बिंदुसार के शासनकाल में। नेक्स्ट है, कौन सा गुप्तकालीन अभिलेख आर्य उदिताचार्य का भागवत कुशिक के वंशज का रूप में उल्लेख करता है? उसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का मथुरा स्तंभ लेख है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कुमारगुप्त प्रथम के मंदसौर अभिलेख में उल्लेखित श्रेणी संगठन का नाम था। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा तंतुवाय। यानी कुमारगुप्त प्रथम के मंदसौर अभिलेख में जो श्रेणी संगठन का नाम था वो तंतुवाय का उल्लेख है, और जो जुलाई का कार्य करते थे, ये तंतुवाय है, ये श्रेणी एक संगठन है जो जुलाई का काम करते थे। नेक्स्ट, मौर्य काल में लक्षणाध्यक्ष कौन था? लक्षणाध्यक्ष कौन था मौर्य काल में? पशुओं के लक्षणों का ज्ञान रखने वाला अधिकारी, पेशेवर ज्योतिषी, मार्च के संकेतों का प्रभारी कर्मचारी या टकसाल का अधिकारी। इसका जवाब दीजिए सभी। जो लक्षणाध्यक्ष था वो था टकसाल का अधिकारी। कौन होता था? टकसाल का अधिकारी। नेक्स्ट है, मंदसौर अभिलेख का लेखक कौन है? बाण भट्ट, वत्स भट्ट, हरिसेन या वीरसेन? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा वत्स भट्ट। मंदसौर अभिलेख का लेखक कौन था? वत्स भट्ट। अगला है, वह मौर्य राजा जो अमित्रघात के नाम से जाना जाता था। बिंदुसार, शालिसुक, दशरथ या बृहद्रथ। तो अमित्रघात के नाम से कौन जाना जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा बिंदुसार। बिंदुसार था वो अमित्रघात के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, इत्सिंग के अनुसार श्रीगुप्त ने किस स्थान पर चीनी बौद्ध तीर्थयात्रियों के लिए एक मंदिर का निर्माण करवाया था?
पुरुषपुर, मृगशिखवन, तक्षशिला या लुम्बिनीवन। इसमें राइट आंसर हो जाएगा मृगशिखवन। यानी श्रीगुप्त ने मृगशिखवन में चीनी बौद्ध तीर्थयात्रियों के लिए एक मंदिर का निर्माण करवाया था। आपको याद रखना चाहिए ये मृगशिखवन है वो नालंदा का ही दूसरा नाम है। नेक्स्ट है, गुप्त शासन में प्रथम कुलिक नामक पदाधिकारी का क्या तात्पर्य था? प्रथम कुलिक नामक अधिकारी क्या तात्पर्य था? मुख्य शिल्पी था, व्यापारियों का प्रधान था, व्यापारियों का रक्षक बल था या बेगार करने वाले? तो प्रथम कुलिक है वो किसको कहते, कहते थे? शिल्पियों कहते थे। मुख्य शिल्पी जो होते थे उनको प्रथम कुलिक कहते थे। नेक्स्ट, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में सुदर्शन झील के निर्माण का श्रेय किसे दिया गया है? सुदर्शन झील का निर्माण किसने किया चंद्रगुप्त मौर्य काल में? तो वैश्य पुष्पगुप्त ने किया। ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा सही कालानुक्रम है? तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, अष्टाध्यायी, बुद्धचरित, मेघदूत और कथा सरित सागर। सबसे पहले अष्टाध्यायी बनी, उसके बाद बुद्धचरित, उसके बाद मेघदूत, उसके बाद कथा सरित सागर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन में उन राजकीय अन्नागारों का उल्लेख है जिनकी स्थापना दुर्भिक्ष से विपत्ति के लिए की गई थी, यानी अकाल से विपत्ति के लिए समय उनकी स्थापना की गई थी। ऐसे राजकीय अन्नागार कौन सा इनमें से? रामपुरवा स्तंभ लेख, गिरनार और जौगढ़ शिलालेख, मास्की और बैराठ अभिलेख या सोहगरा एवं महास्थान फलक अभिलेख। राइट आंसर हो जाएगा सोहगरा एवं महास्थान फलक अभिलेख है। ये राजकीय अन्नागार है जो अकाल के समय, विपत्ति के समय उसकी स्थापना की गई थी। कौन सी कालिदास की रचना वैदिक पौराणिक साहित्य में प्रचलित विषय वस्तु पर आधारित नहीं है? अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम, कुमार संभवम या रघुवंशम। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा मेघदूतम। मेघदूतम जो रचना है वो पौराणिक साहित्य में प्रचलित विषय वस्तु पर आधारित नहीं है। नेक्स्ट है, किसके सोने के सिक्कों में मिश्रण का प्रतिशत सर्वाधिक था? स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त या चंद्रगुप्त द्वितीय। इसमें राइट आंसर हो जाएगा स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त के जो सोने के सिक्के हैं उसमें मिश्रण का प्रतिशत सर्वाधिक था। स्कंदगुप्त ने अपने सिक्कों को आकार बढ़ा दिया और सिक्कों में सोने की मात्रा कम कर दी और मिलावट का प्रतिशत बढ़ा दिया था। नेक्स्ट है, अशोक के समय आयोजित तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की? अशोक के समय में तीसरी बौद्ध संगीति आयोजित हो गई, उसकी अध्यक्षता किसने की? तो उसकी अध्यक्षता की मोगली पुत्तिस ने की। किसने की? मोगली पुत्तिस ने। ऑप्शन छह यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। भीतरगांव का ईंटों का मंदिर एक ख्याति प्राप्त गुप्त स्मारक है, तो इनमें से कौन सा एक स्थापित लक्षण यहाँ पाया जाता है? यानी भीतरगांव का ईंटों का एक मंदिर है, वहाँ कौन सी विशेषता पाई जाती है? चूने की कार्य का जुड़ाई सामग्री के रूप में प्रयोग, यथार्थ मेहराब का प्रयोग, सजावट के लिए संगमरमर का प्रयोग या लाल बोलियो पत्थर का प्रयोग। तो यहाँ भीतरगांव में जो ईंटों का मंदिर है उसमें यथार्थ मेहराब का प्रयोग किया गया है। कौन सी स्थापित कला वहां मिलती है? यथार्थ मेहराब का प्रयोग।
नेक्स्ट है, वह यूनानी शासक जिसको चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित किया था, वह कहाँ से शासन कर रहा था? मिस्र से, मकदूनिया से, सीरिया से, एथेंस से। तो वह यूनानी शासक जिसको चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित किया था वो मकदूनिया से शासन कर रहा था। ऑप्शन बी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा मकदूनिया। नेक्स्ट है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? मालती माधव नाटक है, बिल्कुल सही है। पंचतंत्र एक दंत कथा है। पंच सिद्धांतिका खगोल शास्त्र है, बिल्कुल सही है। तो ये यहाँ ऑप्शन से है, ये सही सुमेलित नहीं है। मालविका अग्निमित्रम जीवन चरित्र है, ये गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है, फाहियान के अनुसार गुप्त काल में विनिमय का आम माध्यम क्या था? गुप्त काल में विनिमय का माध्यम क्या था? आम माध्यम दिनार, पण, द्रम या कोडी। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा कोडी। नेक्स्ट है, देवानाम प्रिय की उपाधि धारण किसने की थी? अशोक ने, संप्रति ने, बृहद्रथ ने या बिंदुसार ने? तो देवानाम प्रिय की उपाधि सम्राट अशोक ने धारण की थी। ऑप्शन ए यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, याज्ञवल्क्य की स्मृति पर मिताक्षरा टीका का जो हिंदू विद्या का प्रमुख स्रोत है, इसके लेखक कौन है? अपरार्क, कुलुक, विज्ञानेश्वर या विश्वरूप? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा विज्ञानेश्वर, ऑप्शन स। हिंदू विद्या का प्रमुख स्रोत है ये विज्ञानेश्वर। नेक्स्ट है, अशोक का कौन सा अभिलेख धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है? धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत कौन सा समर्पित है? द्वितीय, छठा, द्वितीय स्तंभ लेख या द्वादश शिलालेख? तो उसमें राइट आंसर हो जाएगा द्वादश शिलालेख, यानी अशोक का जो बारहवां शिलालेख है वो धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है। नेक्स्ट, महाभारत के सर्वप्रथम तमिल में अनुवादक कौन थे? महाभारत का सर्वप्रथम तमिल में अनुवाद किसने किया था? तो इसमें तमिल में अनुवाद करने वाले थे पेरुन देवदार, याद रखना पेरुन देवदार। नेक्स्ट है, दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस गुप्त राजा के विक्रमादित्य उपाधियुक्त सिक्के प्रचलित हुए? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त या कुमारगुप्त? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा स्कंदगुप्त। नेक्स्ट है, अशोक के सारनाथ शीर्ष स्तंभ के फलक पर प्रदर्शित पशु का सही क्रम क्या है? तो सही क्रम है हाथी, अश्व, वृष और सिंह। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले हाथी, उसके बाद अश्व, उसके बाद वृष और उसके बाद सिंह। नेक्स्ट है, ध्वन्यालोक है। ध्वन्यालोक क्या है? एक महाकाव्य, साहित्य शास्त्र पर एक ग्रंथ, एक नाटक है या बौद्ध ज्ञान मीमांसा का एक ग्रंथ है। तो ध्वन्यालोक क्या है? साहित्य शास्त्र पर एक ग्रंथ है। ऑप्शन बी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, साहित्य शास्त्र पर एक ग्रंथ। नेक्स्ट है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में वर्णित संस्था शब्द का संबंध है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो संस्था शब्द है वो किसके लिए प्रयुक्त है? वित्तीय प्रशासन से, गुप्तचर व्यवस्था से, न्याय प्रशासन से या कर व्यवस्था से? तो यहाँ संस्था शब्द का जो संबंध है वो गुप्तचर व्यवस्था से था। ऑप्शन बी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बृहस्पति के अनुसार शिल्पकारों की कितनी श्रेणियां थी?
दो, चार, छह या आठ? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा आठ। शिल्पकारों की कितनी श्रेणियां थी? आठ श्रेणियां थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अभिलेख में बाहलिकों का उल्लेख मिलता है? भीतरी स्तंभ, करमडंडा अभिलेख, इलाहाबाद स्तंभ लेख या मेहरौली स्तंभ लेख? तो मेहरौली स्तंभ लेख है, इसमें बाहलिकों का उल्लेख मिलता है। चंद्रगुप्त द्वितीय के मेहरौली स्तंभ लेख से हमें बाहलिकों की विजय की जानकारी मिलती है। बाहलिक प्रदेश पंजाब में व्यास नदी के आसपास का क्षेत्र था। नेक्स्ट, चीनी यात्री भारत को क्या कहते थे? चीनी की यात्री है वो भारत को क्या कहते थे? काउचांग, यंगती, किंगतू या तिचिनचू? इसमें राइट आंसर हो जाएगा तिचिनचू, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, कला एवं साहित्य में गोपियाँ कृष्ण की प्रमुख अंग कम बन गई? शुंग काल में, कुषाण काल में, गुप्त काल में या पूर्व मध्य काल में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुप्त काल में, ऑप्शन स। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत में परमाणु परिकल्पना को प्रतिपादित किया था? सर्वप्रथम भारत में परमाणु परिकल्पना किसने प्रतिपादित की? गौतम, भास्कर द्वितीय, बोधायन या कणाद? तो परमाणु परिकल्पना है वो महर्षि कणाद ने प्रस्तुत की थी, तो ऑप्शन डी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, धर्म महामात्र कौन थे? अधिकारी, जैन मुनि, बौद्ध भिक्षु या पुरोहित? धर्म महामात्र कौन थे? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा अधिकारी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, अजंता गुफाएं निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या महाराष्ट्र? तो अजंता की जो गुफाएं हैं वो महाराष्ट्र में है। कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में। ऑप्शन द यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अजंता एलोरा की जो गुफाएं हैं वो महाराष्ट्र में है। बौद्ध गुहा मंदिरों में अजंता और बाघ की गुफाएं महत्वपूर्ण है। अजंता की गुफा संख्या 16, 17 और 19 गुप्त काल में मानी गई है और अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित है और इनकी संख्या 27 है। नेक्स्ट है, सिंधु से पाटलिपुत्र तक जाने वाले राजमार्ग का उल्लेख किसने किया है? सिंधु से पाटलिपुत्र तक जाने वाले राजमार्ग का उल्लेख किसने किया है? सिकंदर ने, मेगस्थनीज ने, फाह्यान ने या हेनसांग ने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेगस्थनीज ने। मेगस्थनीज ने अपनी इंडिका में इसका वर्णन किया है, सिंधु से पाटलिपुत्र तक जाने वाले राजमार्ग का। नेक्स्ट है, मेगस्थनीज द्वारा उल्लेखित एग्रोनोमोई कौन थे? नगरों के अधिकारी, ग्रामीण अधिकारी, पुरोहित या सैनिक? तो एग्रोनोमोई कौन होते थे? नगरों के अधिकारी होते थे। नगरों के अधिकारी क्या कहलाते थे? एग्रोनोमोई। नेक्स्ट है, पत्थर को चमकाने की कला ऐसी पूर्णता तक पहुंच गई थी कि इसके लिए आधुनिक क्षमता से परे तुप्त कला हो जाने की बात कही जाती है। स्मिथ ने यह टिप्पणी किस कला के विषय में की थी? मौर्य, गुप्त, पल्लव या rastrakut? तो ये कही थी उसने मौर्य काल के बारे में, तो ऑप्शन हो जाएगा मौर्य।
नेक्स्ट है, अपने ऊपर आश्रित बच्चों एवं पत्नी की समुचित व्यवस्था किए बिना भिक्षु बनने वालों के लिए किसने दंड का प्रावधान किया था? तो ये क्या था? सम्राट अशोक ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राजवंश में गरुड़ राजकीय चिन्ह था? कौन से राजवंश में गरुड़ है वो राजकीय चिन्ह था? शुंग वंश, कुषाण वंश, गुप्त वंश या सातवाहन वंश? तो उसमें राइट आंसर है वो हो जाएगा गुप्त वंश। गुप्त वंश का जो राजकीय चिन्ह था वो था गरुड़। प्रयाग प्रशस्ति से पता चलता है कि गुप्तों की राजाज्ञा गरुड़ मुद्रा में अंकित हुआ करती थी। नेक्स्ट प्रश्न है दो सौ सोलहवां, अशोक के स्तंभ अभिलेख लिखे हैं। अशोक के जो स्तंभ अभिलेख है वो कौन से लिपि में लिखे गए हैं? स्तंभ अभिलेख है वो केवल ब्राह्मी में लिखे गए हैं। याद रखना, अशोक के जो स्तंभ अभिलेख है वो केवल ब्राह्मी में लिखे गए हैं। नेक्स्ट, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस अधिकारी को कर वसूलने का कार्य सौंपा गया था? कर वसूलने का कार्य समाहर्ता, सन्निधाता, प्रतिवेदक या वज्रभूमिक। जो कर वसूलने का कार्य करता था उसको समाहर्ता कहा गया है, समाहर्ता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित किन मौर्य स्तंभों के ऊपर सिंह शीर्ष थे? कोल्हुआ स्तंभ, लौरिया नंदनगढ़ या सांची स्तूप या उपरोक्त सभी। तो किन मौर्य स्तंभों के ऊपर सिंह शीर्ष थे, यानी ऊपर सिंह की आकृति थी, तो वो उपरोक्त सभी में थी यहाँ। नेक्स्ट, मौर्य शासक बिंदुसार द्वारा निम्नलिखित में किससे कुछ अंजीर, अंगूरा की अंगूर की मदिरा एवं दार्शनिक भेजने को कहा गया था? तो वो सीरिया के शासक द्वारा। सीरिया के शासक को ये बिंदुसार ने तीन चीजें भेजने की मांग की थी, यानी बिंदुसार ने सीरिया के शासक से तीन चीजों की मांग की थी, कुछ अंजीर, अंगूर की मदिरा और दार्शनिक भेजने की। नेक्स्ट है दो सौ बीसवां प्रश्न है, कौन एक असत्य है, इनमें से कौन सा गलत कथन है ये आपको पता लगाना है। पहला है, गुप्त साम्राज्य के सबसे बड़े अधिकारी कुमारामात्य होते थे। दास मुक्ति का विधान सर्वप्रथम नारद ने किया। सर्वाधिक भूमि अनुदान सातवाहन काल में हुए। नारद तथा पराशर स्मृति में विधवा विवाह का समर्थन मिलता है। तो इसमें गलत कथन है वही हो जाएगा, सर्वाधिक भूमि अनुदान सातवाहन काल में हुई, ये गलत है। सर्वाधिक भूमि अनुदान वो गुप्त काल में हुए थे, सातवाहन काल में नहीं हुए थे। नेक्स्ट है, किसी प्रकार की सिंचाई व्यवस्था मौर्य साम्राज्य में की गई थी? सभी प्रकार के लिए निःशुल्क, संपूर्ण साम्राज्य में, केवल राजकीय भूमि हेतु या व्यक्तिगत प्रयोग हेतु। तो मौर्य समाज में सिंचाई व्यवस्था वो केवल व्यक्तिगत प्रयोग हेतु। नेक्स्ट है, द्रोण एक माप था अनाज के लिए, तरल वस्तु के लिए, कीमती धातु के लिए या ऊंचाई के लिए। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा द्रोण है वो अनाज के लिए एक माप था। किसके लिए माप था? अनाज के लिए। याद रखना, अनाज के लिए एक माप था द्रोण।
नेक्स्ट है, किस मुख्य उद्देश्य से अशोक ने अपनी प्रजा में धर्म का प्रचार किया? बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु, ब्राह्मण धर्म की आलोचना हेतु, नए धर्म की स्थापना हेतु या अपनी प्रजा के नैतिक और आध्यात्मिक विकास हेतु? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, अपनी प्रजा के नैतिक और आध्यात्मिक विकास हेतु ही उसने धर्म का प्रचार किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दुकुल एक था। दुकुल क्या था? व्यापारियों का संगठन, किसानों के लिए एक ऋण, रेशमी वस्त्र या लोहे से निर्मित किसानों के औजारों को कहा जाता था। तो दुकुल है वो एक रेशमी वस्त्र होता था, रेशमी वस्त्र को दुकुल कहा जाता था। गुप्त काल में चीनी रेशम को चिनासुक तथा रेशों से निर्मित कपड़ों को दुकुल कहा जाता था। चीनी रेशम है उसको चिनासुक और जो रेशों से निर्मित कपड़े हैं उसको दुकुल कहते थे। नेक्स्ट है, मौर्य काल का सबसे अच्छा नमूना कौन सा है? मौर्य काल का सबसे अच्छा नमूना स्तंभ है, स्तूप है, गुफा काल है या चैत्य है? तो मौर्य काल का सबसे अच्छा नमूना है इसमें स्तंभ। कौन सा है? स्तंभ जो है वो मौर्य काल का सबसे अच्छा नमूना है। नेक्स्ट है, सारनाथ स्तंभ चक्र क्या दर्शाता है? सारनाथ स्तंभ चक्र है वो क्या दर्शाता है? क्रांति, न्याय, धम्म या धर्म चक्र परिवर्तन। आंसर दे इसका जल्दी सी। सारनाथ स्तंभ चक्र क्या दर्शाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा धर्म चक्र परिवर्तन। धर्म चक्र परिवर्तन को प्रदर्शित करता है सारनाथ का स्तंभ चक्र। तो ये आपके यूनिट टू के सभी प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं। आप इन प्रश्नों को बार बार रिपीट कर सकते हो और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आपकी यूनिट सेकंड कंप्लीट हो चुकी है। फिर मिलेंगे आगे नई वीडियो के साथ यूनिट थर्ड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।